मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम जिस टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे वो है मेरा बचपन मेरे कंधों पर। यह एक आत्मकथा है जो कि स्वराज सिंह बेचन जी के द्वारा लिखी गई है। इन्होंने इस आत्मकथा में अपने बचपन के संघर्षों का उल्लेख किया है। इस आत्मकथा को इन्होंने बारह खंडों में विभाजित किया है। इसके लिए मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुकी हूँ जिसमें बारह खंडों का मैंने संक्षिप्त विवरण दिया है। लेकिन आज हम जो है इसका करेंगे दसवां खंड। दसवां खंड कौन सा है इसका? दिल्ली बड़ी दुनिया में छोटे कदम। और इसका ग्यारहवां खंड है यहाँ एक मोची रहता था। इन दोनों खंडों पर विस्तार से पढ़ेंगे। इससे पहले मैं फिर भी आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप मेरे चैनल पर जाकर इसके बारह खंडों को अवश्य सुन लें। इससे क्या होगा कि आपको ये दो खंड अच्छे से समझ आ पाएंगे और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कीजिए, जिससे मेरी नई वीडियोस आप तक आप तक पहुंचती रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। इस आत्मकथा में बेचन जी ने अपने बचपन के संघर्षों का उल्लेख किया है। जब वे पाँच या छः वर्ष के थे तब उनके पिताजी का निधन हो गया था। इसके बाद तो मानो मुसीबतों का पहाड़ उनके सिर पर टूट पड़ा हो। अब तो उनके पास दो वक्त की रोटी खाने तक के लाले पड़ चुके थे। इसलिए बालक स्वराज को अपने ताऊ के साथ मरे हुए मवेशी उठाने का काम करने के लिए जाना पड़ता था। स्वराज के नाना उनकी माँ के दूसरे विवाह कर देते हैं, क्योंकि उनकी आर्थिक स्थिति तो अच्छी नहीं होती है। यह सोचकर उसके नाना उसकी माँ का दूसरा विवाह कर देते हैं।
लेकिन वह स्वराज के परिवार का पालन पोषण करने में असमर्थ रहता है। यह देखकर स्वराज के नाना उसकी माँ का तीसरा विवाह कर देते हैं। स्वराज के जो तीसरे सौतेले पिता थे, उनका व्यवहार कुछ अच्छा ना था। वह स्वराज और उनकी माँ के साथ मारपीट किया करते थे। तो इस प्रकार स्वराज जी का जीवन संघर्षों से भरा हुआ था। अपनी आत्मकथा के खंड दिल्ली बड़ी दुनिया में छोटे कदम में स्वराज जी लिखते हैं कि गांव में जीविका का कोई साधन नहीं था। गांव में जमींदारों के खेतों में मेहनत करने पर भी उन्हें अपने श्रम का पूरा मूल्य नहीं मिलता था। इसलिए गांव के लोग जीविका की तलाश में शहरों की ओर पलायन कर जाते थे। स्वराज भी अपने पेट पालने के लिए अपने फूफा के साथ भट्टे पर ईंट पाथने का काम करता था। बालक होने के बावजूद भी उससे अधिक काम करवाया जाता था। इसका परिणाम क्या हुआ कि वह बालक स्वराज वहाँ पर बीमार हो गए और वहाँ इलाज का भी कोई व्यवस्था नहीं थी। मिट्टी में लगे रहने के कारण उनकी त्वचा जगह-जगह से फट जाती है। सर्दियों के तीन चार महीनों में तो बालक स्वराज का हुलिया ही बदल गया। उससे पूरे शरीर में सूजन आ गई। मरीज का इलाज झाड़ फूक और भगवान भरोसे ही होता था।
वहाँ पर बालक स्वराज इतना परेशान हो गया कि उसे वहाँ से नौकरी छोड़नी पड़ी, लेकिन जीविका की समस्या तो जो की त्यों ही बनी रही। इसके बाद स्वराज ने मजबूर होकर एक निकल कारखाने में हेल्पर की नौकरी करनी पड़ी। वहाँ प्लास्टिक के ड्रमों में तेजाब मिश्रित पानी में साइकिल, मोटरसाइकिल तथा अन्य मशीनों के लोहे के पुर्जों को डालकर उनकी जंग छुड़ाई जाती थी। इसके बाद उन पर निकल की पॉलिश की जाती थी। इस कार्य के लिए दो दस्ताने भी उन्हें दिए जाते थे, लेकिन वे पुराने या फटे हुए दिए जाते थे। खास तौर पर बाल श्रमिक और छोटे मजदूरों को तो बिल्कुल ही फटे हुए दिए जाते थे। बालक स्वराज उस कारखाने के सबसे छोटे बाल श्रमिक थे, इसलिए बालक स्वराज को जो दस्ताने दिए गए थे उसमें धार वाली कीलें चुभने के कारण छोटे-छोटे बहुत सारे छेद हो गए थे। तेजाब इन छोटे-छोटे छेदों में अंदर प्रवेश कर जाता था और जिससे स्वराज के हाथों में गहरे जख्म हो गए। अगर नए दस्तानों की मांग की जाती थी तो उसे अनसुना कर दिया जाता था। इस प्रकार स्वराज को दो वक्त की रोटी जुटाने के लिए ना जाने कितने ही संघर्ष करने पड़ते थे। इस आत्मकथा का जो अगला खंड है वह है यह एक यह एक मोची रहता था। इस खंड में जो स्वराज बताते हैं कि कारखाने के जोखिम भरे कामों से परेशान होकर स्वराज अपने अंधे ताऊ के साथ फुटपाथ पर मोचीगिरी में लग जाते हैं, लेकिन वहाँ पर लोग पूरा मेहनताना नहीं देते। काम के पैसे मांगने पर वहाँ पर लात घूसे ही मिलते थे, इसलिए मोची का काम भी उन्हें मजबूरी में छोड़ना पड़ा। इसके बाद बालक स्वराज ने अपने घर घर अखबार फेंकने का भी काम शुरू किया, लेकिन इस कार्य में भी उसे उसका मेहनताना नहीं मिला मिलता था। इसके बाद स्वराज अपने मौसा मौसी के घर आ जाते हैं और यहाँ पर आकर वो अंडे नींबू बेचने का काम करने लगते हैं, लेकिन इस काम में भी उन्हें कोई सफलता प्राप्त नहीं होती। इसके बाद वह होटल में बर्तन धोने और चाय पिलाने का काम करते हैं, लेकिन यहाँ भी उसे केवल दुत्कार ही मिलती है। इसके बाद ढोल पीटने का काम, राजमिस्त्री को मसाला ईंट पकड़ाने का काम, भट्टे पर मिट्टी पकड़ाने का काम, खेतों में निराई कटाई का काम, इन जैसे ना जाने कितने ही काम बालक स्वराज ने अपनी जीविका अर्जित करने के लिए किए, लेकिन हर बार उन्हें केवल असफलता, दुत्कार, शोषण का ही शिकार होना पड़ा। इस संघर्ष को स्वराज अपने शब्दों में व्यक्त करते हुए कहते हैं कि यूँ भी जिंदा में कौन गिने है इन बेचारे गरीब मोचियों को, जिंदा भी वैसे ही हैं जैसे मरे हुए।
इन सब संघर्षों के बाद स्वराज शहर से भागकर वापस अपने गांव आ जाते हैं, लेकिन यहाँ भी उनकी मुसीबतें कुछ कम नहीं होती बल्कि और भी बढ़ जाती हैं। स्वराज को बचपन से ही गठिया बाय का रोग पकड़ लेता है और इस रोग के कारण दो वक्त की रोटी कमाने में तो असमर्थ हो ही जाते हैं और एक वक्त तो ऐसा आता है जब वह हालातों से तंग होकर जीवन मुक्ति की कामना करने लगते हैं। इन दिनों वह दर्द से इतने पीड़ित हो जाते हैं कि वह अपने ताऊ के दालान में एक कोने में पड़ा रहता है और पड़े रहने से दवा दारू तो दूर, दो वक्त की सूखी रूखी रोटी भी उन्हें नसीब नहीं होती। उनके जीवन में ऐसी ना जाने कितनी ही यातनाओं से उन्हें गुजरना पड़ा। अपने जीवन में उन्होंने वो खाया जो खाने लायक नहीं था, वो पहना जो पहनने लायक नहीं था, वहाँ सोए जो सोने लायक नहीं था। कैसे कैसे मजबूरियाँ उन्हें अपने जीवन में झेलनी पड़ी। भूख और गरीबी ने उनकी ज़िंदगी को बहुत ही कष्टमय बना दिया था। इतनी गरीबी का, इनकी जो गरीबी का मुख्य कारण था वो ये था कि इनके श्रम का उचित मूल्य ना मिलना। बचपन में मौज मस्ती, लाड प्यार, अन्य सुख सुविधाएं उन्हें कभी नसीब नहीं हुई, लेकिन जीवन में इतने संघर्षों के बाद भी स्वराज की लिखने पढ़ने की इच्छा प्रबल थी। ऐसे समाज में जब स्वराज पढ़ने की इच्छा को प्रकट करते हैं तो मानो सारा समाज ही उनके खिलाफ हो उठता। यहाँ तक कि उनकी माँ, उनके भाई बहन उनके इस निर्णय में सहयोग नहीं दे रहे थे, लेकिन स्वराज की लिखने पढ़ने की इच्छा प्रबल थी। उसने अपने आत्मविश्वास के सहारे पढ़ने के निर्णय की घोषणा कर दी। स्वराज में पढ़ने की इतनी ललक देखकर गांव के अध्यापक प्रेमपाल सिंह उसे पढ़ाई का लालच देकर अपने घर ले आते हैं और उनका दाखिला स्कूल में करवा देते हैं। लेकिन एक साल गुजर जाने के बाद भी उसे स्कूल के दर्शन नहीं होते और जमकर रात दिन खेतों में काम करवाया जाता है। स्कूल में दाखिला मिलने के बाद भी पढ़ाई कम, काम अधिक करना पड़ता था। काम नहीं करें तो रोटी नहीं मिलती थी। बालक स्वराज अपना पेट पालने और पढ़ाई का खर्च उठाने में असमर्थ था, इसलिए उसे अध्यापक प्रेमपाल के घर और खेतों में काम करना पड़ता था। ऐसे हालात होने के बाद भी स्वराज में पढ़ाई की ललक बनी रही। अध्यापक प्रेमपाल सिंह ने विद्या अध्ययन में मदद करने के नाम पर स्वराज का जमकर शोषण किया।
वह पढ़ना चाहते थे, लेकिन उनका अधिकांश समय तो रोटी के लिए शारीरिक श्रम करने में ही गुजर जाता था। उनका मन स्कूल में रहता था, लेकिन शरीर शरीर तो उनका खेतों में खपता था। इस तरह की तमाम समस्याओं से जूझते हुए अपने साहस, दृढ़ संकल्प और कठोर परिश्रम के बल पर आखिर में वह दसवीं की कक्षा उत्तीर्ण कर ही लेते हैं। इनका सफ़र यहीं समाप्त नहीं होता। आगे वे एक प्रसिद्ध कवि, कथाकार, आलोचनाकार के रूप में हमारे समक्ष उपस्थित हैं। तो ये थी स्वराज जी की आत्मकथा। आशा करती हूँ कि आपको मेरी यह वीडियो अच्छे से समझ आ गई होगी। धन्यवाद।